हेलो स्टूडेंट्स, ज़िंदगी खेलती भी उसी के साथ है जो खिलाड़ी बेहतरीन होता है। दर्द सबके एक से हैं, मगर हौसले सबके अलग अलग हैं। कोई हताश होके बिखर जाता है तो कोई संघर्ष करके निखर जाता है। तो स्टूडेंट्स, आज जो लेसन फर्स्ट हमने जहाँ छोड़ा था वहीं से अपना लेसन शुरू करते हैं। The last lesson written by Alphonse Daudet. हमने यहाँ छोड़ा था कि जो ब्लैक स्मिथ वोचर था वो उसे पीछे से आवाज़ लगाता है कि अभी काफ़ी टाइम है, तुम कहाँ भाग रहे हो। और जो आई, जो हमारा नरेटर है वो ये सोचता हुआ कि वो मेरा मजाक उड़ा रहा है, वो वहाँ से जल्दी से दौड़कर कहाँ जाता है, एम हैमल के छोटे से बगीचे में, जहाँ उसका स्कूल क्लास है। Usually when school began there was a great bustle. Bustle होता है शोर शराबा, which could be heard out in the street. Usually आमतौर पर जब भी स्कूल शुरू होता था वहाँ पर काफ़ी शोर शराबा हुआ करता था। Which could be heard out in the street, इतना शोर शराबा जिसे आप गली में भी सुन सकते थे। स्कूल में आपको पता है कितना शोर होता है, तो नरेटर कहता है कि आमतौर पर स्कूल में इतना शोर होता था जो हम गली में भी सुन सकते थे। The opening and closing of desk, अब वो बता रहा है कि शोर शराबा किस चीज़ का, डेस्क के खुलने और बंद होने की, जो बेंच बच्चे आगे पीछे करते हैं वो शोर। Lessons repeated in unison, unison मतलब एक सुर में, एक आवाज़ में बच्चों द्वारा लेसन्स को दोहराने की आवाज़, वेरी लाउड काफ़ी तेज। Which our hands over our ears to understand better, जिसे सुनने के लिए, उस लेसन्स को सुनने के लिए हमारे हाथ हमारे कानों पर होते थे ताकि हम उस लेसन को अच्छे से अंडरस्टैंड कर सकें, समझ सकें। And the teacher's great ruler rapping on the table, और किसकी आवाज़, अध्यापक का जो रूलर, जो डंडा था उसकी मेज पर रैपिंग, खटखट, उसे पटकने की आवाज़। ये सारा जो शोर था गली में भी सुनाई देता था। But now it was all so still, लेकिन अब सब कुछ क्या था, बिल्कुल स्टिल था, आज सब कुछ शांत था। I had counted on the commotion to get to my desk without being seen, but of course that day everything had to be as quiet as Sunday morning. Counted on होता है निर्भर होना और commotion होता है शोर शराबा, हलचल होना। I had counted on the commotion to get to my desk, और मेरे डेस्क पर बिना किसी के दिखे द्वारा डेस्क पर जाने के लिए मैं हमेशा शोर शराबा शराबे पर निर्भर रहता था। मतलब वो कहता था कि मैं अपने डेस्क तक पहुंचने के लिए कि कोई मुझे देख ना सके, तो मैं शोर शराबा जब वो होता था चुपके से अपने डेस्क पर बेंच पर जाकर बैठ जाता था। Of course that day everything had to be as quiet as Sunday morning. लेकिन निसंदेह that day वो जो दिन था, everything had to be as quiet as Sunday morning, हर चीज़ वैसे ही शांत थी जैसे कोई रविवार की सुबह होती है। कैसे रविवार की सुबह को स्कूल नहीं लगते, कोई शोर नहीं होता। तो कहता है यहाँ पर कि उस दिन बिल्कुल शांति थी, ठीक वैसे जैसे रविवार की सुबह हो। Through the window I saw my classmates, खिड़की से मैंने देखा मेरे जो क्लासमेट्स हैं ऑलरेडी इन देयर प्लेसेस, वो सभी पहले ही अपनी प्लेसेस अपने स्थान पर बैठ चुके थे। And M Hamel walking up and down with his terrible iron ruler under his arm. And M Hamel, जो एम हैमल हमारे टीचर थे, वो अपना जो भयानक आयरन रूलर, जो लोहे की जो छड़ थी, उसे अपनी बाजू के नीचे रखे अप एंड डाउन, इधर उधर वॉक कर रहे थे, चहलकदमी कर रहे थे। I had to open the door and go in before everybody, मुझे सबके सामने दरवाज़ा खोलकर अंदर जाना पड़ा। You can imagine how I blushed and how frightened I was, कि you can imagine, आप कल्पना कर सकते हैं, how I blush, blush मतलब शर्म आना, मैं कितना शर्मिंदा था, मुझे शर्म आ रही थी। And how frightened I was, और मैं कितना डरा भी हुआ था। शर्म क्यों आ रही थी, वो लेट था, डरा क्यों हुआ था, उसे डर था कि उसके जो टीचर हैं एम हैमल वो उसे डांटेंगे क्योंकि वो लेट था। बट नथिंग हैपन्ड, लेकिन कुछ भी हैपन नहीं हुआ, कुछ घटित नहीं हुआ। एम हैमल सामी, एम हैमल ने मुझे देखा, एंड सेड वेरी काइंडली, और बड़ी काइंडली दयालुता से क्या कहा, go to your place quickly little French, छोटे फ्रेंच जल्दी से अपनी सीट पर जाओ। तो अब यहाँ पे हमें पता चल रहा है कि जो नैरेटर है, जो वो स्टूडेंट है, उसका नाम क्या है, French. We were beginning without you, कि हम बिना तुम्हारे ही आज का जो लेसन है वो बिगिनिंग शुरू करने वाले थे, तुम जल्दी से अपनी सीट पर जाकर बैठ जाओ। I jumped over the bench and sat down at my desk, मैं कूद कर अपने बेंच पर गया और अपने डेस्क पर जाकर बैठ गया। Not till then when I had got a little over my fright, कि नॉट टिल then, ज़्यादा देर नहीं हुई थी कि मैंने अभी जो मेरे अंदर जो डर था मैंने उस पर काबू नहीं पाया था। Did I see that our teacher had on his beautiful green coat, तो मैंने क्या देखा कि हमारे जो टीचर है उन्होंने बड़ा सुंदर हरे रंग का जो कोट है।